हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम environmental science theory and practice two का जो हमारा पेपर है थर्ड सेमेस्टर का, उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम इसका syllabus डिस्कस करेंगे, फिर आने वाली वीडियोस में जो प्रत्येक यूनिट है उस पर वीडियोस अपलोड होंगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सारी वीडियोस अपलोड होंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसका syllabus देखते हैं कि syllabus अगर समझ में आ गया तो पेपर में अंदर में क्या है वो समझना बहुत आसान हो जाता है। तो चलिए देखते हैं syllabus क्या है पहले। तो इसमें बेसिकली आपको पाँच से लेकर के सात यूनिट पढ़नी है, क्योंकि उससे पहले की यूनिट चार यूनिट आप लोगों ने फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ी होंगी। तो अभी मैं आप लोगों को इसकी आगे की यूनिट, सेम वाला पेपर आप लोगों ने फर्स्ट ईयर में भी पढ़ा होगा, फर्स्ट सेमेस्टर में उसका आगे का जो भाग है उसकी आगे की यूनिट्स जो है आपको थर्ड सेमेस्टर में यानी कि सेकेंड ईयर में पढ़नी है। तो इसमें जो आपको एक यूनिट, फिफ्थ यूनिट पढ़नी है, global environmental issues and policies. इसमें आप लोगों को आ, इसमें आप लोगों को इस यूनिट में हम लोग पढ़ेंगे काजेज ऑफ क्लाइमेट चेंज, क्योंकि हमें क्या पढ़ना है, global environment issues and policies. पूरा, पूरी दुनिया कौन से पर्यावरण से संबंधित मुद्दों को झेल रही है, कौन से संबंधित चैलेंजेस फेस कर रही है और उनसे निपटने के लिए कौन-कौन सी पूरे विश्व ने पॉलिसीज लेकर के आए हुए हैं। तो एक जो सबसे कॉमन इशू है, ग्लोबल एनवायरमेंट इशू है, वो है क्लाइमेट चेंज। तो हमें जानना है causes of climate change. Climate change के जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है उसके क्या कारण हैं। ग्लोबल वार्मिंग, जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, जो, जो, जो पर्या, जो पूरा का पूरा हम देखते हैं इतना ज़्यादा गर्मी जो बढ़ती जा रही है और जिससे बहुत ज़्यादा जो ग्लेशियर्स हैं वो पिघलते जा रहे हैं, उसके बारे में हम जानेंगे। फिर ओजोन लेयर डिप्लेशन के बारे में हम जानेंगे। जो ओजोन लेयर है, जो एटमॉस्फेयर्स में जो अलग-अलग लेयर्स होती हैं और जो ओजोन लेयर है वो उसका ह्रास क्यों हो रहा है, डिप्लेशन मतलब वो कैसे उसका, उसमें हम, हमने बहुत सालों पहले आप लोगों ने सुना भी होगा, ओजोन लेयर में जो है छिद्र हो गया है, जिसकी वजह से सूर्य की जो पैरांगनी, पैरांगनी जो किरणें होती हैं वो जो है पूरे विश्व में फैल जाती हैं और उससे कैंसर वगैरह होने का बहुत ज़्यादा खतरा रहता है। तो इसके बारे में हम जानेंगे और ओजोन लेयर के बारे में। फिर एसिड रेन।
किस प्रकार से एसिड रेन इतनी ज़्यादा रेन जो है, बारिश जो है इतनी ज़्यादा खराब हो गई है, इतनी टॉक्सिक हो गई है कि वो फ़ायदा पहुँचाने की बजाय नुकसान पहुँचा रही है। और ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं? पोल्यूशन की वजह से। इम्पैक्ट ऑन ह्यूमन कम्युनिटीज अब हम देखेंगे कि इन सारी की सारी जो भी हम इश्यूज़ फेस कर रहे हैं, जो भी हम प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं, वो जो इंसान है ह्यूमन बीइंग्स हैं, उनकी जो हमारी जो रहन सहन है, उस पे कैसे, हमारे जीवन पे ह्यूमन बीइंग्स पे कैसे इन सारी चीज़ों का इम्पैक्ट हो रहा है, उसके बारे में हम जानेंगे। फिर हम जानेंगे बायोडाइवर्सिटी बायोडाइवर्सिटी क्या होती है? जैव विविधता। इस दुनिया में जितनी बहुत ही तरह के कई प्रकार के जीव जंतु रहते हैं तो कैसे है ये इन इन सब जीव जंतुओं में क्या संबंध है? क्यों ज़रूरी है ये बायोडाइवर्सिटी? इसके बारे में हम जानेंगे। फिर हम जानेंगे ग्लोबल इकोनॉमी, क्योंकि जो ग्लोबल इकोनॉमी है, पूरा विश्व जो है किस प्रकार से इस, इन सारी चीज़ों से जुड़ा हुआ है। और आज का टाइम क्या है? ग्लोबलाइजेशन का समय है। ग्लोबलाइजेशन में पूरा विश्व जो है एक के दूसरे के साथ में जुड़ा हुआ है, चाहे किसी भी देश में कोई भी एक्टिविटीज़ होती हो। अब दिल्ली में पोल्यूशन हो रहा है तो आप ये मत सोचिए कि सिर्फ़ दिल्ली वाले ही उसको सफ़र कर रहे हैं, पूरा विश्व उससे सफ़र करता है, पूरा एनवायरनमेंट में को, को जो है फेस करना पड़ता है जो प्रॉब्लम्स होती हैं। तो ऐसा नहीं है कि किसी भी देश की एक सिटी में, एक बड़े शहर में अगर कुछ एक्टिविटीज़ हो रही हैं या कहीं पे आग लग गई मान लीजिए जन जंगलों में तो उसका इम्पैक्ट जो है ना पूरे विश्व में, पूरी पृथ्वी पर होता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ उसी जगह में होता है, ठीक है? तो सेम ऐसे ही पूरी दुनिया की जो इकोनॉमी है वो जुड़ी हुई है और ये इकोनॉमी जो है वो नेचर से हमें सारे रिसोर्सेज प्राप्त होते हैं, उन्हीं से जुड़ी हुई है। फिर हम एग्रीकल्चर के बारे में पढ़ेंगे इसी यूनिट के अंदर। एग्रीकल्चर जो कृषि है उसके बारे में हम जानेंगे। फिर हम इस, इन ग्लोबल एनवायरनमेंट से जो इश्यूज़ हैं इनसे डील करने के लिए, इनसे निजात पाने के लिए कौन कौन से अंतरराष्ट्रीय एग्रीमेंट्स हुए हैं और प्रोग्राम्स हुए हैं कौन कौन से इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हुए हैं, प्रोग्राम्स हुए हैं, उनके बारे हम, बारे में हम पढ़ेंगे। इसमें कुछ जो है इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो इवेंट्स हैं, प्रोग्राम्स हैं, एग्रीमेंट्स हैं, जैसे कि अर्थ समिट UNFCCC, इसके बारे में हम जानेंगे। मॉन्ट्रियल एंड क्योटो प्रोटोकॉल्स के बारे में हम जानेंगे। कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी CBD, बहुत ही इंपॉर्टेंट कन्वेंशन हैं ये, इनके बारे में हम जानेंगे। एक है Ramsar convention, the chemical weapons convention.
UNEP United Nation Environment Programme CITES ये सारे के सारे क्या हैं? इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं, प्रोग्राम्स हैं, और किस पे फोकस करते हैं ये? जो ग्लोबल इश्यूज हैं, क्लाइमेट चेंज वाला, ग्लोबल वार्मिंग वाला, ओजोन लेयर डिप्लेशन वाला, और जो एसिड रेन है, बायोडाइवर्सिटी है, इन सब पर ये फोकस करते हैं। ये पॉलिसीज हैं, ये प्रोग्राम्स हैं, और ये क्या बात करते हैं कि कैसे इन इशू से डील किया जा सकता है, कैसे इन इन प्रॉब्लम्स को कम किया जा सकता है, ठीक है। इसके बाद हम इसी यूनिट में पढ़ने वाले हैं sustainable development goals. Sustainable development क्या होता है कि जो विकास है, आज विकास के लिए जो है इतना ज्यादा जो है औद्योगिकरण हो रहा है, इतना ज्यादा, और औद्योगिकरण से क्या हो रहा है, हम जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको भी बहुत ज्यादा मात्रा में उनका हम क्या कर रहे हैं, बहुत ज्यादा यूज कर रहे हैं। तो उससे क्या हो रहा है, नेचर में इन इनबैलेंस हो रहा है। इम्बैलेंस होने की वजह से क्या हो रहा है कि हम जितना हमें लेना चाहिए उससे ज्यादा हम रिसोर्सेज ले ले रहे हैं नेचर से। और दूसरा क्या है, बाहरी औद्योगिकरण के कारण बहुत ज्यादा पोल्यूशन फैल रहा है। बाहरी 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 मात्रा में अर्बनाइजेशन की वजह से बहुत ज्यादा पोल्यूशन फैल रहा है। अर्बनाइजेशन का मतलब जो बड़े-बड़े शहर बन रहे हैं और जो सारे लोग गाँवों से निकल करके शहरों में आ रहे हैं, तो उसका किस पे प्रभाव पड़ रहा है, हमारे एनवायरनमेंट पे, ठीक है। और ये सारी चीजें किसके नाम में आ रही हैं, हम इसको बोल रहे हैं विकास हो रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है, लेकिन ये डेवलपमेंट हमारे एनवायरनमेंट को खराब कर रहा है और जिसका हर्जाना हमें खुद ही भुगतना पड़ता है, ठीक है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट हम बोलते हैं कि हमें डेवलपमेंट तो करना है, लेकिन नेचर के साथ जो है सहयोग से करना है। मतलब हमें ऐसा डेवलपमेंट करना है, ऐसा विकास करना है जिससे कि नेचर को भी कोई भी नुकसान ना पहुंचे, उसको बोलते हैं हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो इस वीडियो इसमें हम क्या पढ़ेंगे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। ऐसे कौन से हमने गो, हमने कुछ ऐसे डिसाइड कर दिए हैं पॉइंट्स कि इस जो हमारा मकसद है सस्टेनेबल डेवलपमेंट वाला, कि उसको हमें कैसे पूरा करना है, ठीक है। इंडिया, इसमें क्या पढ़ना है फिर हमें, India's national action plan on climate change and its major missions, कि इंडिया ने ये जो डेवलपमेंट के नाम पे, क्योंकि इंडिया में भी डेवलपमेंट हो रहा है, हम भी बहुत सारी चीजें कर रहे हैं, तो ऐसे कौन से जो है राष्ट्रीय एक्शन प्लान बनाए हुए हैं जिससे कि विकास भी हो और क्लाइमेट पर भी उसका कोई प्रभाव ना पड़े और क्लाइमेट चेंज भी ना हो, ठीक है। इसमें हमें, इस यूनिट में हमें ये भी पढ़ना है। और हमें क्या पढ़ना है, एनवायरमेंट लेजिस्लेशन इन इंडिया।
यानी कि भारत में कौन कौन से कानून पास किए गए हैं एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, जैसे कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, 1972 में एक wild life protection act pass किया। इसको हम पेपर जो अंदर में यूनिट पढ़ेंगे ना हम, इनमें उसमें देखेंगे कि उसके क्या-क्या प्रोविजंस हैं, क्या-क्या प्रावधान हैं इस एक्ट के। फिर water prevention and control of pollution act 1974, पानी के, के पोल्यूशन को लेकर के भी एक 1974 में जो है भारत में विधायिका ने कानून पास किया हुआ है। फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980, 1980 में जंगलों को बचाने के लिए भी एक फॉरेस्ट एक्ट पास किया हुआ है। Air prevention and control of pollution act 1981 और वायु प्रदूषण के लिए भी एक एक्ट पास किया हुआ है। एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट एक्ट 1986, एनवायरमेंट को पूरा का पूरा प्रोटेक्ट करने के लिए एक एक्ट है 1986 में इसको पारित किया गया, पास किया गया। Scheduled tribes and other trans traditional forest dwellers recognition of forest rights act 2006, 2006 में जो हमारे जनजातीय हैं और जो आ, बाकी के जो हमारे पारंपरिक जंगलों में रहने वाले लोग हैं उनको, उनके क्या राइट्स हैं, ठीक है, उनसे संबंधित भी 2006 में एक कानून पास किया हुआ है, ठीक है। तो फर्स्ट जो हमारी पांचवी यूनिट है, यानी कि इस साल की इस पेपर की जो फर्स्ट यूनिट है हमारी global environment issues and policies पे है। इसके बारे में हम जो है पूरी वीडियो बनाएँगे और जो भी पॉइंट अभी हमने डिस्कस किए उन सबको डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक है। दूसरी एक और यूनिट जो इसमें नेक्स्ट यूनिट जो आपको पढ़नी है वो कौन सी पढ़नी है, वो है सिक्स्थ यूनिट, यानी कि इस पेपर की दूसरी unit biodiversity and conservation. Biodiversity क्या होती है? जैव विविधता। अलग अलग इस प्रकृति में बहुत ही जो है करोड़ों प्रकार के जीव जंतु एक साथ रहते हैं और कैसे हर एक जीव जंतु हर एक जीव जंतु के जीवन के लिए जरूरी होता है। तो और फिर कैसे इसको कंजर्वेशन क्या होता है, इसको कैसे संरक्षण दिया जा सकता है, ऐसा ना हो कि कोई एक प्रजाति जो है विलुप्त हो जाए, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमने कौन-कौन से कदम उठाए हुए हैं एज ए ह्यूमन बीइंग, क्योंकि सबसे जितने भी जीव जंतु हैं इस प्रकृति में सबसे ज्यादा रैशनल और समझदार जीव किसको माना जाता है, मनुष्य को माना जाता है, ठीक है। फिर इसमें हमें पढ़ना है डेफिनेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, इसकी परिभाषा को पढ़ना है। लेवल्स ऑफ बायोडाइवर्सिटी, इसके कौन-कौन से लेवल्स हैं, यानी कि इसको हमें कितने भागों में बांटा हुआ है बायोडाइवर्सिटी को, जैव विविधता को कितने प्रकार होते हैं उन सबको हमें पढ़ना है। Genetic species and ecosystem diversity, और कौन-कौन सी जो है जेनेटिक और जो है इकोसिस्टम डाइवर्सिटी, इन सब के बारे में हम, हमने अभी बात किया ना अलग अलग तरह की बायोडाइवर्सिटी होती है तो उन सब के बारे में हमें इस यूनिट में पढ़ना है। India as a mega biodiversity nation, पूरी दुनिया में भारत एक ऐसा देश है जहाँ पर सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है। क्यों? इसका रीजन क्यों है? क्योंकि जो इंडिया का क्लाइमेट है, हम देखते हैं जो भी हमारे यहाँ पर सबसे ज्यादा ऋतुएँ होती हैं, सबसे ज्यादा सीजन्स होते हैं। हमारे यहाँ गर्मी, सर्दी, बारिश, चार मेन जो सीजन होते हैं वो तो होते ही होते हैं, उसके बाद भी हमारे यहाँ पे बहुत सारे सीजन्स होते हैं, ठीक है। तो इंडिया में सबसे, इसी वजह से इंडिया में बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी पाई जाती है, ठीक है। तो ये हम इसके बारे में हम जानेंगे। फिर, फिर biographic zones of India, India के कौन कौन से, ये जो हमने अभी पढ़ा ना बहुत बायोडाइवर्सिटी है, तो बायोग्राफिक जोन्स कौन कौन से हैं इंडिया में। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट, कौन से ऐसे जगह हैं जहां पे सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी, सबसे ज्यादा जैव विविधता पाई जाती है। Endemic and endangered species, endemic कौन सी होती हैं? एंडेमिक होती हैं जो हमारी स्थानीय होती है ना, स्थानीय और ऐसी प्रजातियां जो विलुप्त होने वाली हैं भारत में, उनके बारे में हम इस यूनिट में जानेंगे। फिर I U C N red list criteria and categories, फिर जो आई यू सी एन के अंडर कौन से कौन सी ऐसी प्रजातियों को रखा गया है, लिस्ट बनाई गई है कि कौन सी कैटेगरीज जो है रेड लिस्ट में है, यानी कि बिल्कुल विलुप्त होने वाली हैं, और सरकार को उनको प्रोटेक्ट करने के लिए कोई ना कोई जरूर कोई कानून जरूर लेकर के आना चाहिए, यानी सरकार की तरफ से पहल करनी जानी की जानी चाहिए। जैसे आप लोगों ने टाइगर रिजर्व भी सुना होगा, है ना, तो उसके लिए अभी कुछ साल पिछले साल ही बहुत सारे जो टाइगर्स हैं उनको लेकर के एक, एक सुरक्षित जगह में उनको पार्क में छोड़ा गया था, और प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने भी उनकी बहुत सारी फोटो वगैरह क्लिक की थी, आप लोगों ने देखा ही होगा सोशल मीडिया पे और हर न्यूज चैनल में दिखाया गया था। तो वो किसके तहत था? वो इसी कंजर्वेशन के तहत ही किया गया था। वैल्यू ऑफ बायोडाइवर्सिटी, उसकी क्या महत्ता है, बायोडाइवर्सिटी की, बायोडाइवर्सिटी की क्यों जरूरी है वो, बायोडाइवर जैव विविधता क्यों जरूरी है, क्या है उसकी वैल्यू, ठीक है, क्यों जरूरी है, उसकी इकोलॉजिकल यानी कि पर्यावरणीय उसकी क्या महत्ता है, क्या वैल्यू है, उसकी आर्थिक क्या वैल्यू है, economic, social and ethical and aesthetic and information informational values of biodiversity with examples. इस बायोडाइवर्सिटीज की क्या क्या वैल्यू है, उसकी पर्यावरणीय वैल्यू क्या है, आर्थिक वैल्यू क्या है, सामाजिक वैल्यू क्या है, मौलिक वैल्यू क्या है और क्यों ज्यादा जरूरी है, इन सब के बारे में हम एग्जाम्पल्स के साथ इस यूनिट में पढ़ने वाले हैं। Sacred groves and their importance with example. Sacred groves जो जंगल हैं बड़े बड़े, और जैसे आप लोगों ने मैनग्रोव्स पढ़ा होगा, उसकी क्या महत्ता है, क्या इंपॉर्टेंस है, उसके बारे में हम एग्जाम्पल्स के साथ पढ़ने वाले हैं।
Threats to biodiversity, biodiversity को को कौन कौन से खतरे हैं, जैसे कि हैबिटेट लॉस। हैबिटेट क्या होता है? किसी भी जीव जंतु का प्राकृतिक आवास जो खत्म होता जा रहा है, जंगलों को काटा जा रहा है और जो नदियों को दूषित किया जा रहा है और ये जो सारा का सारा दूषित और जो समुद्र को प्रदूषित किया जा रहा है, उससे क्या हो रहा है? हैबिटेट लॉस हो रहा है। यानी कि बहुत सारे जीव जंतु जिनका प्राकृतिक स्थल था वो उनसे छीना जा, छीन लिया गया है। किस वजह से? ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से। डिग्रेशन, डिग्रेशन का मतलब होता है वही जो बायोडाइवर्सिटी में उसको, उसमें डिग्रेस होना, ह्रास होना, कमी आना। फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन होता है बिखरना। किस प्रकार से बायोडाइवर्सिटी में डिग्रेशन हो रहा है, बिखराव हो रहा है, चीजें खराब हो रही हैं, बायोडाइवर्सिटी जो है बहुत सारे जीव जंतु मर रहे हैं। Poaching of wild life, poaching का मतलब होता है जो जीव जंतुओं का अवैध शिकार हो रहा है, जो अनडेंजर्ड स्पीसीज हैं उनको मारा जा रहा है। ठीक है, आप लोगों ने एक केस सुना होगा ना, हिरण का शिकार पर रोक है और सलमान खान के ऊपर जो है उस पर बहुत लंबे समय तक केस भी चला था कोर्ट में। तो वो किसके तहत चला गया था? इसी वजह से कि वहां पर जो हिरण को, हिरण का जो है शिकार करना मना था और उन्होंने उसका हिरण का शिकार किया था, जिसकी वजह से सरकार ने उन, उनके ऊपर बहुत कोर्ट में जो है केस चला था। ठीक है ना, तो पोचिंग ऑफ वाइल्ड लाइफ हम इंडिया में जो है बैन है। Man wild life, wild life conflicts, मनुष्य के बीच में और जो वाइल्ड लाइफ है उसके बीच में क्या द्वंद्व चल रहा है, क्या कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। Biological invasion with emphasis on Indian biodiversity, specifically जो इंडियन बायोडाइवर्सिटी को लेकर के जो, जो बायोलॉजिकल इन्वेजन है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, करंट मास एक्सटिंक्ट क्राइसिस, अभी के समय में जो बहुत जो क्राइसिस फेस कर हो रहा है, क्राइसिस मतलब बहुत सारी चीजें जो खराब हो रही हैं उसको देख करके इस, इसमें जो है इसमें हम डिस्कस करेंगे। बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन स्ट्रेटजीज, ऐसी कौन कौन सी तकनीक अपनाई गई हैं, ऐसी कौन कौन सी नीतियां अपनाई गई हैं जिससे कि बायोडाइवर्सिटी को संरक्षित, जैव विविधता को संरक्षण दिया जा सकता है। In situ and ex situ methods of conservation, in situ और एक्स सिटू मेथड्स होते हैं कौन कौन से स्थानीय कदम उठाए गए हैं और कौन कौन से जो है उनको जो है साइंटिफिक वे में और कैसे जो है ट्रेडिशनल वे में बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्शन के लिए कौन कौन से कदम उठाए गए हैं। जैसे कि नेशनल पार्क बनाए गए हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनाई गई हैं बायोस्पेस बायोस्फीयर रिजर्व्स बनाए गए हैं keystone flagship umbrella and indicator species इन सब के लिए ये क्या किए गए हैं? बहुत सारी स्ट्रेटजी अपनाई गई हैं और ये क्या क्या होती हैं, इसमें क्या क्या किया जाता है, कैसे बायोस्फीयर रिजर्व्स में कैसे उनका प्रोटेक्शन होता है की स्टोन में कैसे प्रोटेक्शन होता है फ्लैगशिप में कौन कौन सी स्पीसीज आती हैं अम्ब्रेला में कौन कौन सी स्पीसीज आती हैं और उनको कैसे प्रोटेक्शन दिया गया है, इन सब के बारे में हम इस यूनिट में पढ़ने वाले हैं। फिर है स्पीसीज री इंट्रोडक्शन एंड ट्रांसलोकेशन अब कौन सी ऐसी स्पीसीज हैं जिनको हम देखते हैं कि वहाँ पर जो उनका आ, हम बोल सकते हैं जो हैबिटेट है उसमें जो है आ, किसी प्रकार से जैसे एनवायरनमेंट इश्यूज़ की वजह से वो उनका जो है अच्छे तरीके से वो पनप नहीं पा रहे हैं तो उनको ट्रांसफ़र किया जाता है दूसरी जगह से। जैसे बहुत सारी अनडेंजर्ड जो स्पीसीज हैं उनको उनको प्रोटेक्शन देने के लिए उनको ट्रांसफ़र किया जाता है। इसके बारे में हम जानेंगे। फिर हम बहुत सारे केस स्टडीज़ पढ़ेंगे जैसे कि Contemporary Indian wild life and biodiversities issues अभी समकालीन समय में भारत में कौन से वाइल्ड लाइफ और जैव विविधता के इश्यूज़ चल रहे हैं, प्रॉब्लम्स चल रही हैं। मूवमेंट्स एंड प्रोजेक्ट्स देखेंगे हम इसमें। कौन कौन से आंदोलन हुए हैं, कौन कौन से प्रोजेक्ट्स लेकर के आए गए हैं, जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर, जो मैंने आप लोगों को बताया ना, project elephant, vulture breeding programme, project great Indian bustard, crocodile conservation project silent valley movement, save western Ghat movement. ये कुछ ऐसे मूवमेंट हुए हैं सरकार भारत में जिसमें बायोडाइवर्सिटी को सेव करने की, वाइल्ड लाइफ को सेव करने की बातें की गई हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट जो हमारी यूनिट है उसमें पढ़ना है हमें human communities and the environment. भारतीय सॉरी जो मानव है उसकी जो समुदाय है, कम्युनिटीज है, वो जो रहते हैं उसका और एनवायरनमेंट का आपस में क्या कनेक्शन है, इसमें हम पढ़ेंगे human population growth, impacts on environment, human health and wild life, wild welfare, carbon footprint. इसमें हम क्या पढ़ेंगे कि किस प्रकार से जो मानव की जो है पॉपुलेशन इंक्रीज होती जा रही है उसका एनवायरनमेंट पे क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है और उसका फिर जो है एनवायरनमेंट खराब हो रहा है तो उसका ह्यूमन हेल्थ पे क्या प्रभाव पड़ रहा है और उसका वेलफेयर पे क्या प्रभाव पड़ रहा है और कार्बन फुटप्रिंट, इन सब के बारे में हम किस प्रकार से पोल्यूशन जो है बढ़ता जा रहा है, ज़्यादा आबादी हो रही है तो ज़्यादा एक तो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको ज़्यादा खर्च किया जा रहा है, दूसरा क्या हो रहा है पोल्यूशन बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये किस प्रकार से दोनों ही चीजें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं और एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करती हैं, ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे।
इसके बाद नेक्स्ट है resettlement and rehabilitation of developmental projects affected persons and communities relevant case studies. ऐसे कौन कौन से डेवलपमेंट प्रोग्राम्स सरकार ने चलाए जिसकी वजह से बहुत सारी कम्युनिटीज को रीसेटल किया गया, यानी कि दूसरी जगह पर उनको स्थानांतरित किया गया। कौन रेलिवेंट केस स्टडीज, यानी कि इससे संबंधित कौन कौन से केस स्टडीज हैं जिसमें कि हम पढ़ेंगे आपका जो आ, आप देखते हो कि सरदार सरोवर बाँध को लेकर के एक डेवलपमेंट प्रोजेक्ट था, सरकार को बाँध बनाना था और वहाँ से फिर जो जनता, वहाँ के जो रहने वाले लोग थे उनको वहाँ से रीसेटल किया गया। तो उस वो हम, मैं ये सिर्फ एक एग्जांपल दे रही हूँ, ऐसे ही हम चैप्टर में यूनिट में बहुत सारे एग्जाम्पल्स पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है एनवायरमेंट एनवायरमेंटल मूवमेंट्स। कौन कौन से पर्यावरणीय आंदोलन हुए हैं? पर्यावरण को बना बचाने के लिए बहुत सारे आंदोलन हुए हैं। सरकार ने डेवलपमेंट के नाम पर पर्यावरण को जो है कुछ डेवलपमेंट प्रो, प्रो, प्रोजेक्ट्स लेकर के आई, जिसका वहाँ के रहने वाले लोगों ने उसको अपोज किया, उसका विरोध किया और उसके खिलाफ आंदोलन चलाए, ठीक है। एक है Chipko movement, Appiko movement, Silent Valley movement, Bishnoi of Rajasthan, Narmada Bachao Andolan, ठीक है। ये सारे आंदोलन हम इसके इस यूनिट में पढ़ने वाले हैं। फिर environmental justice, national green tribunal and its importance. फिर एनवायरमेंट जो है जस्टिस को लेकर के एक नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल बनाया हुआ है और इसकी क्या जरूरत, क्यों जरूरत पड़ी और क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, इसके बारे में हम जानेंगे। फिर है environmental philosophy, environmental ethics, role of various religions and cultural practices in environment conservation. फिर हम एनवायरमेंटल फिलोसफी पढ़ेंगे, एनवायरमेंट के पीछे कौन सा ऐसा आ, मतलब एथिकल वैल्यूज है, मोरल वैल्यूज हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि जो भी ट्राइबल एरियाज हैं वो नेचर की पूजा करते हैं, तो नेचर की ऐसी कौन सी कल्चरल प्रैक्टिसेस हैं, तो उनके कल्चर में ही है कि वो नेचर की पूजा करते हैं और क्यों करते हैं, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है ना। तो और उससे क्या होता है, एनवायरमेंट का संरक्षण होता है, पर्यावरण का संरक्षण होता है, ठीक है। जैसे कि एक आपको यहाँ पे एग्जांपल देती हूँ मैं, छठ पूजा। छठ पूजा भी एक एनवायरमेंटल कंजर्वेशन का बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है। छठ पूजा में क्या होता है, नदियों की पूजा की जाती है। नदियों की पूजा करने से पहले नदियों की सफाई भी की जाती है, तो एक प्रकार से वो भी एनवायरमेंट उससे जुड़ा हुआ है कि नेचर जो पानी सबसे ज्यादा जरूरी होता है पीने के लिए भी और सिंचाई के लिए भी।
कृषि के लिए भी। तो इसीलिए छठ पूजा में क्या नदी की पूजा की जाती है, ठीक है ना? तो वो देखो कि वो एक कल्चरल प्रैक्टिस है है ना? सांस्कृतिक प्रैक्टिस है। कुछ लोग जो है उसको नदी को जो है पूजते हैं तो वो कैसे एनवायरनमेंट को भी कंजर्व कर रहा है, संरक्षण प्रोवाइड करवा रहा है कि नदियों, इस बहाने नदियों की सफ़ाई भी हो जाती है और लोगों को ये बोला जाता है कि हमें इस नदी से जीवन मिल रहा है, पानी मिल रहा है, हमें इसकी पूजा की जानी, हमें इसकी पूजा करनी चाहिए, इसको साफ़ सुथरा रखना चाहिए, इसको गंदा नहीं करना चाहिए, ठीक है? फिर हमें पढ़ना है environmental communication and public awareness, कैसे जनता को जो है पर्यावरण के बारे में जागरूक किया जाता है, उसके बारे में अवेयरनेस जो है पहुंचाई जाती है जनता तक। केस स्टडीज, इसमें क्या इसको एनवायरनमेंट को लोगों को अवेयर करने के लिए जैसे कि सीएनजी व्हीकल इन दिल्ली चलाया गया है, स्वच्छ भारत अभियान चलाया हुआ है, national environment awareness campaign, national green corps, eco club programme, ये कुछ ऐसे प्रोग्राम्स हैं, कुछ ऐसे कैंपेन हैं, इनिशिएटिव्स हैं जो गवर्नमेंट की तरफ़ से चलाए गए हैं लोगों को एनवायरनमेंट के बारे में जागरूक करने के लिए, ठीक है। तो ये हो गई हमारी, इसमें हमें तीन यूनिट पढ़नी है और क्या-क्या इसके अंदर पढ़ना है वो मैंने आप लोगों को डिटेल से बता दिया है। अब हम एक-एक यूनिट को कवर करेंगे और उसके अंदर में जो जो आ, हमने अभी वर्ड्स पढ़े हैं उनके मतलब को जानेंगे और क्या-क्या उस पे काम हुआ है उन सब के बारे में हम जानेंगे डिटेल से। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना और आपके जो सहपाठी हैं, आपके जो और बाकी के जो स्टूडेंट्स हैं उन तक भी वीडियो पहुंचा देना ताकि उन्हें भी पता लगे कि इस पेपर पे भी आ, जो है वीडियो आ रही है, क्योंकि मैंने देखा और स्टूडेंट्स ने ही रिक्वेस्ट की कि मैम प्लीज़ इस पेपर पे वीडियो बना दीजिए। तो आप लोगों के लिए इस पेपर पे वीडियो बनाना स्टार्ट किया है, तो प्लीज़ हर एक स्टूडेंट तक वीडियो ज़रूर पहुंचा देना ताकि वो लोग भी देख सके और उनको भी एग्जाम में हेल्प मिल सके। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट यून हम फ़र्स्ट यूनिट पे वीडियो अपलोड करूंगी तो आप लोग जल्दी ही अपलोड हो जाएगी, तो देख लीजिए, देख लेना।